राम राम जी सबने। और अब पहुँच गए हैं हम इन छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के पास में। तो ये देखो, देखते ही दूर से भाग आए, आवाज़ सुनते ही। इन्हें पता है वही बाइक खड़ी कर दी है और आगे हैं खाना देने तो इन्हें बच्चा ने पता रहे इस टाइम का। और एक बच्चा नहीं आया है भाई, ब्लैक वाला एक और है वो। तो भाई उसकी खातिर हमें थोड़ा सा दूध बचा लेवांगे क्योंकि उस बच्चे तो भी दूध पिलाना ज़रूरी है। भाई वो थोड़ा सा दूर जा रहा है, कई बार सारे इकट्ठे आ नहीं पाते भाई, तो उसकी खातिर बचा के रखना ज़रूरी है। ये नहीं भाई कि हमने इनका आगे दूध डाल दिया और चल पड़े, हमारा काम ख़त्म हो गया। नहीं भाई, सब बच्चों ने दूध और खाना मिलना ज़रूरी है। एक बच्चे का अब पेट खाली है तो उसकी आत्मा तो कितनी दुख पाओगी भाई, तो उससे भी खाना देना ज़रूरी है। वो थोड़ी देर में आ जाओगा, जब तक हम उसका वेट कर लेवा और आवाज़ दे लेवा हमें। तो आवाज़ जहाँ तक मारी जाओगी वो सुनाई देगी तो उसी टाइम पर भाग आओगा, क्योंकि वो भी पहचान है भाई आवाज़ ने, इनका डेली का काम है। ये बच्चे इस टाइम पर इंतज़ार में मिले हैं और थोड़ा सा भाई अब टाइम तो आना पड़ा है हमने, क्योंकि सर्दी का मौसम है और बाइक पर भाई लेट तक चलना बहुत मुश्किल हो जावा है। एक जगह नहीं भाई, कई जगह जाना पड़ा है इन बच्चा खाना देने। ये देखो भैया आ गया और अब इस तो दूध पिलाना ज़रूरी है, इस बच्चे तो भी दूध पिला देवा हमें। तो ये देखो ये आ गया है, इन बच्चा ने दूध पी लिया था भाई और अब इनके आगे हमें रोटी और रख जावांगे भाई। ये अब खा लेंगे, कुछ बाद में खा लेंगे भाई, और फिर हमें इनके पानी डाल देवांगे। तो सबका पेट भरना ज़रूरी है भाई, छोटा हो या बड़ा हो भाई, भूख तो हर किसी ने लगे है। और आप सब से मेरी विनती है भाई, कमेंट ज़रूर कराया करो और लाइक कर दिया करो, मेरी वीडियो ने शेयर करो भाई ज़्यादा तो ज़्यादा। और आप सबके इतने अच्छे अच्छे कमेंट आवे हैं, पढ़ के भाई मनोबल बढ़े है मेरा। और आप सबका प्यार और आप सबका साथ चाहिए। ये देखो भाई, ये दूध पी के ने इसने कम पिया है आज दूध, जितनी इच्छा थी भाई उतना पी लिया। और अब इसकी माँ पी लेगी भाई, ये अपनी माँ का ही दूध पीऊँ है ये बच्चे, इनकी माँ है पास में, कोई दिक्कत नहीं है। और जिन बच्चों की माँ पास में है भाई, हमने भी बहुत खुशी हो है कि अपने बच्चा ने वो संभाल लेगी। तो ये बच्चा हमारे पास में आने की कोशिश कर रहा है, ये दूसरा ब्लैक वाला है ये, और एक अपनी माँ के साथ दूध पी रहा है और एक पीछे खड़ा है।
तो इन बच्चों ने देख के ने बहुत ज़्यादा दिल खुश हो जाए है भाई। और अब इनकी हमें रोटी और डाल देवा हाँ भाई, रोटी बाद में खा लेंगे, कुछ अब खा लेंगे। अब फिर रोटी डाल दी, अब इनका पानी और डाल देवा हाँ, क्योंकि भाई पानी वाली दिक्कत है, पानी नहीं है इन बच्चों के पास में, तो पानी डालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि खाना खाओगे तो भाई इन्हें प्यास तो ज़रूर लगेगी। यहाँ पर पानी वाली दिक्कत है, नज़दीक नहीं है पानी। और ये देखो बच्चे कितने खुश हो जाए हैं भाई पास आने पर। भाई इतना इतना टाइम में हमें जहाँ पर भी जावा इन बेजुबाना देना ज़रूरी है, क्योंकि भाई हम इन तो खाना काफ़ी साल तो दे रहे हैं भाई, अब नहीं देने लगे हमें, बहुत साल हो गए भाई हमने। और एक एक बच्चे का हमने ये पता है कि इस टाइम पर ये कहाँ पर मिलेगा और हमारी आवाज़ सुनते ही वो भाग के आ जाओ हैं। और भाई ये नहीं जिन्हें हम जाना है उन्होंने तो खाना देना ज़रूरी भाई, हमने रास्ते में और भी कोई अनजान बच्चे मिल जाए हैं तो उन तो भी हम खाना देते चलिया करा, क्योंकि भाई भूख तो चाहे जानने वाला हो चाहे अनजान हो, हर किसी लगे है। और जो दूध बच रहा है भाई अब अंदर ले जाके हमें दूसरे बर्तन में और इनका दूध अंदर डाल के रख देवांगे। आप पीऊँगे तो पी लेंगे, नहीं तो बाद में पी लेंगे, जितना भी बच रहा है हम इनका सारा दूध डाल देवांगे, क्योंकि भाई बाहर रोड पर ना रहो बच्चे और पराली में अंदर इनका घर है भाई, तो बारिश वाली ओस वाली कोई दिक्कत नहीं है, सर्दी की कोई दिक्कत नहीं है। अंदर पराली में इनका बढ़िया घर बन रहा है भाई। हम डेली चेक करा एक एक बच्चे का भाई कहीं सर्दी तो बीमार ना हो जाऊँ। और ये सारा दूध डाल दिया है इनके आगे, बाद में पी लेंगे, जितना पीऊँगे उतना पी लेंगे। तो अब इन्हें दूध पिलाने के बाद अब जावांगे हमें दूसरे बच्चे के पास में, उन तो भी खाना देना ज़रूरी है, क्योंकि भाई ये बच्चे तो अपनी माँ का दूध पी ले हुए हैं और इन्हें दूध भी दे दिया और रोटी भी डाल दी इनके आगे। तो इन बच्चों के पास माँ के भाई बहुत ज़्यादा खुशी मिले है भाई, बेजुबान है बेचारे ने भूख तो इन्हें भी लगे है भाई देखो, और ये भी इंतज़ार में रहे हैं भाई, इन्हें पता है इस टाइम पर खाना देना होंगे तो इनका बहुत ज़्यादा इंतज़ार रहे है। और अब भाई और दूध लेने हम घर पर आ गए थे एक बार, तो अब पहले दो छोटे बच्चे हैं पिंकी के, ये देखो ये मैंने देख के ने आँख बंद कर रहे हैं, तो पहले इन खाना दे दे वहाँ। तो इनकी खातिर अंडे उबाल रखे थे, तो पहले इन बच्चों ने सर्दी का मौसम है अंडे खिला दे वहाँ और दूध पिला दे वहाँ, बाद में हम दूसरे बच्चे के पास में जावांगे। तो ये देखो भाई दोनों शरारती एक प्लेट में खाऊंगे भैया, अगर अलग रख दिया ने तो फिर नहीं खाऊंगे, एक में ही खाना है इन्हें, तो दोनों साथ साथ खाऊंगे।
और कल मैंने इनके आगे अलग अलग में दूध रख दिया था प्लेट में, तो नहीं पिया ही नहीं इकट्ठे पिया है। तो इस वजह तो भाई देखो छोटे बच्चे हों जब तक तो ये प्यार तो एक में खावे हैं भाई, इकट्ठे सोना, इकट्ठे खाना, इनका इकट्ठे रहना। बाद में बड़े होके भाई ये फिर अपनी जगह अलग अलग बना ले और एक दूसरे के साथ ना खाना, ना सोना, ना रहना, भाई इनकी फितरत ऐसी है। और ये देखो कितने खुश हो रहे हैं। ये पिंकी के दो ही बच्चे हैं और दोनों यहाँ पर बैठे हैं। बाद में भाई इनके नीचे इनका बिस्तर लगा दिया जाएगा, उस पर सो जाओ हैं ये, ये यहीं पर सोएंगे ये। और सारे दिन यहाँ पर धूप आ जाओ है, धूप में अपने आराम से सोते रहे हैं। और ये खाना खा लेंगे मेरे पास में, और जब मैं इनके पास में आऊँगी तो दूर भाग जाएंगे ये, इतने शरारती बच्चे हैं। और ये रोटी भी खा ले हुए हैं, खाना कुछ भी दूंगी मेरे पास में आ जाएंगे, और फिर मैं इनके पास में थोड़ी देर बैठूंगी तो ये मेरे तो दूर भाग जाएंगे। थोड़े छोटे हैं भाई, आहिस्ता आहिस्ता इन्हें भी आदत बन जाओगी पास में आने की। और ये देखो नीचे नीचे देख रहे हैं, मैं थोड़ी सी दूर बैठना पड़ा है, मैं नहीं तो ये पीऊँ भी नहीं गे भाई। यही बच्चे डर रहे हैं, बाकी तो भाई मेरे इतने नज़दीक रहे हैं सारे बच्चे, कोई बच्चा नहीं डरता जितना ये डर रहे हैं। और ये देखो अभी इन्हें दूध पी लिया है। ये देखो कितने प्यारे लगे हैं भाई, कितने मासूम बच्चे हैं। और अब पास में नहीं आऊँगे, अब मेरे तो दूर भाग जाएंगे दूध पी के नहीं, इस वजह से भाई मैं थोड़ा सा दूर बैठी हूँ इनसे। छोटे बच्चे हैं, जाना लग जाएंगे ये दो चार दिन में। ये देखो जितना मैं पास में आऊँगी इनके पीछे चलते जाएंगे ये। और इन अपने बिस्तर का इतना पता है, मैं इनका बिस्तर लगा दूंगी उस टाइम पर ये इस बिस्तर पर तो नहीं उठेंगे फिर, चाहे मैं इनके पास में आऊँ, पर ये अपने सिर में हाथ नहीं लगाने देंगे बिल्कुल भी, दोनों इतने शरारती हैं ये। और दिन में भाई इन छोटे बच्चे हैं, पाँच छः बार दूध देना पड़ा है। और अब आगे हैं भाई हमें इन बच्चा के पास में, भाई इन बच्चा के पास में आके बहुत ज़्यादा दिल दुखी हुआ है भाई, बहुत ज़्यादा बच्चे थे और इतना दिल खुश होया करता इनके पास में भाई। ये इस बीमारी की चपेट में आके न बच्चे, ये देखो ये भी कितने कमज़ोर हो गए। ये तीन बच्चे बच रहे हैं भाई, ये भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो रहे हैं। और इन दूध पिला दिया, अंडे भी खिलाए थे भाई, अंडे भी बहुत कम खा रहे हैं ये, और दूध भी कम पी रहे हैं, क्योंकि भाई इस बीमारी की चपेट में जो बच्चा आ जाओ है उसे का भाई खाने में रुचि कम हो जाओ है थोड़ी सी। बाकी ये बच गए बेचारे, भगवान की दया तो ये तीन बच्चे, बाकी और नहीं बच पाए भाई। और वो अच्छे ये नहीं खाना नहीं खा रहे थे वो, हम अच्छे से रात में उन्हें खाना भी खिला के गए हैं, दूध भी पिलाया है उनते। तो इन बच्चों के पास में आके बहुत ज़्यादा दिल दुखी हो, क्यों भाई ये छोटे छोटे जब इनकी आँख खुली थी उस टाइम पर ये अलग कर दिए थे अपनी माँ ते, तो इन बच्चा की खातिर बहुत ज़्यादा दिल दुखी हुआ। अगर इनकी माँ पास में होती तो ये बेचारे दिन में कई बार दूध पीते उनका और उनके साथ में मस्त रहते, शायद आज ये हमारे बीच में होते। सबने मेरी राम राम।